Hello friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR Study inter में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए इंग्लिश 100 मार्क के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का 3 नंबर वीडियो है। इंग्लिश के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए दो वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं, तो जो लोग अभी तक इस सभी दो वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह दो वीडियो जो है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पिछले क्लास में जो है हम लोग जो है मॉडल सेट आपका जो है 1 का जो है 40 क्वेश्चन जो हमने डिस्कशन किया था, तो आज जो है आपका वीडियो जो है वो 41 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होगा। तो चलिए जो है 41 नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। जो लोग अभी तक इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से जा करके आप लोग मोबाइल ऐप जो है जरूर डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि वहां पर आपको इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का चैप्टर वाइज जो है PDF मिलेगा, मॉडल सेट मिलेगा, class notes, quick revision notes और प्रत्येक दिन जो है डेली जो है ऑनलाइन टेस्ट भी आप लोगों को वहाँ पर जो देखने को मिलेगा। तो जो लोग डाउनलोड नहीं किए हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जरूर आप लोग जो है डाउनलोड कर लीजिएगा, या नहीं तो सिंपली प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे LGR Study App तो सबसे ऊपर में आ जाएगा, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है आज का 41 नंबर से स्टार्ट होगा, बिकॉज 40 क्वेश्चन तक हमने तो पिछले क्लास में देखा था। ठीक है, क्वेश्चन है our ancestors dissuaded us from, that means यहाँ पर क्वेश्चन के द्वारा पूछा गया आपसे कि आवर एंसेस्टर्स दैट मीन्स जो हमारे पूर्वज थे वो हमें दूर रखे, किस चीज़ों से दूर जो है रहने को जो है मोटिवेट किए या फिर दूर रहने का जो है सलाह दिए, या आपको जो है बताना है तो आपको बता दे कि 41 का जो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा। लग्जरी एंड प्लीजर से जो है आ, हमारे जो पूर्वज है वो हमें दूर रखने का कोशिश किए और वो अच्छा था, आ, क्योंकि आप सभी को पता है कि जितना हम जो है प्लीजर या फिर लग्जरी चीज़ों का यूज़ करते हैं उतना ही दोस्तों हमारा जो बॉडी है वो इनएक्टिव होता जा रहा है। इस तरह से आप जो है इसको याद रखेंगे कि हमारे एंसेस्टर जो थे वो हमें दूर रखने का जो है कोशिश किए किस चीज़ों से, तो लग्जरी एंड जो प्लीजर जितने भी चीज़ें हैं वो सभी चीज़ों से, जैसे आपके समझ लीजिए तो ऑटो जितने भी चलने वाले हैं, ठीक है, जैसे आपके समझ लीजिए कि बाइक है, कार्स हैं, उसके जगह पे हमारे पूर्वजों ने कहा पैदल चलो या फिर साइकिल का यूज करो। इस तरह से आप समझेंगे। 42 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन के द्वारा जो है 42 नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि पीपुल इन एंशिएंट डेज, जो लोग थे एंशिएंट डेज दैट मीन्स पुराने समय में, है ना, वेयर सेटिस्फाइड विथ, वो क्या थे, संतुष्ट थे। किस चीज़ों से संतुष्ट थे, तो विलेज से ही क्या थे, संतुष्ट थे। विलेज मीन्स दैट मीन्स गाँव, गाँव से वो लोग क्या थे, संतुष्ट थे। बट आज के जो लोग हैं वो गांव में रहना पसंद नहीं करते, उनको अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जितने भी प्लीजर्स हैं, लग्जरी चीज़ें हैं, वो सभी के सभी आज के समय में कहाँ मार्केट में अवेलेबल हैं। तो आप सभी को पता होगा कि जो है अभी कोई गांव को पसंद नहीं करता, बट हमारे एंसेस्टर्स जो थे पुराने समय में जो है हमारे जो जो लोग थे वो एंशिएंट टाइम पर, जो पुराने समय पर, वो जो है विलेज से ही क्या थे, सेटिस्फाइड थे, दैट मीन्स संतुष्ट थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को जो है खास करके देखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण है। बोला जा रहा है doctor Radhakrishnan explained exceptionally, that means जो डॉक्टर राधा कृष्णन थे उन्होंने खास करके किस चीज़ों का जो है एक्सप्लेन किया था। ठीक है, तो 43 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। डैट मीन्स आप देख सकते हैं कि इंडियन फिलोसफी का जो है खास करके उन्होंने क्या किया था, तो उसका एक्सप्लेनेशन किया था, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो है 44 नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि I have a dream is a speech delivered by king on. आपको क्वेश्चन के द्वारा जो है यह पूछा जा रहा है आपसे कि आई हैव ए ड्रीम जो एक स्पीच है वह जो है किंग के द्वारा, डैट मीन्स आप सभी को जो है किंग के बारे में आपको पता होना चाहिए कि मार्टिन लूथर किंग जूनियर जो है इनका जो है पूरा नाम है, तो उनके द्वारा जो आई हैव ए ड्रीम जो है यह स्पीच कब दिया गया, यह आपको क्या करना है बताना है। तो 44 का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, अगस्त 28 1963, मतलब आपको उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में 28 अगस्त को जो है यह स्पीच जो है दिया गया था, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट, और आपको पता होना चाहिए कि जो है यह स्पीच जो है अमेरिका में दिया गया था इनके द्वारा, यह भी आप याद रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप 45 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, पूछा जा रहा है the taming of domestic animals made life, जो आ, हमारे या फिर हम लोग को जो है वो क्या, हमारे जो पूर्वज है वो सबसे पहले जो है पालतू जानवरों को पालना जब से स्टार्ट किया तो उनके जीवन में जो है कैसा चेंजेज आया, यह आपको क्या करना है बताना, ठीक है। तो 45 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। डैट मीन्स आप देख सकते हैं कि प्लीजेंट, डैट मीन्स जब हमारे पूर्वज जो है वो क्या करे तो जैसे ही जो है पालतू जानवरों को जो डोमेस्टिक एनिमल्स है उनको पालना स्टार्ट किया तो उनके जीवन में जो है जो है सुखी का जो है अनुभव हुआ और वो स्टैटिक हो गए पाल जानवर को लेकर के, नहीं तो क्या होते थे घुमंतु की तरह जो है भटकते रहते थे, आज यहाँ कल वहाँ, इस तरह से जाते रहते, ठीक है। आगे जो आपका 46 नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि ideas that have helped mankind has been written by, यह जो चैप्टर है ideas that have helped mankind, ये जो चैप्टर है किसके द्वारा लिखा गया है, यह आपको क्या करना है बताना। तो यहाँ पर आपका जो डी ऑप्शन है, यहाँ पर आप डी लिख लेंगे, डी ऑप्शन है जो है सही होगा बी रुजल, ठीक है, बी रुजल आप याद रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ जो है फोर्टी सेवन सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि in Bangladesh, that means Bangladesh में children are looked after by the, मतलब बांग्लादेश के अंदर जो है जो बच्चे होते हैं वो किसके द्वारा देखभाल किए जाते हैं, यह आपको क्या करना है बताना है। तो 47 का जो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन है सही होगा, होल फैमिली, मतलब बांग्लादेश के अंदर जो है आपके चैप्टर के आधार पे आपको क्वेश्चन का आंसर करना है। वैसे तो इंडिया में भी ऐसा ही सिस्टम है कि जो बच्चे होते हैं उनको होल फैमिली के द्वारा क्या किया जाता है, लुक आफ्टर, दैट मीन्स देखभाल। लुक आफ्टर जो है वो एक फ्रेज है और लुक आफ्टर किया जाता है, दैट मीन्स जो है देखभाल किया जाता है। तो होल फैमिली यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा अकॉर्डिंग टू आपके जो बुक्स हैं उनके अनुसार। यहाँ पर आप 48 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, who has written a child is born. A child is born जो चैप्टर है वो किनके द्वारा लिखा गया है यह आपको बताना, ठीक है। तो 48 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जो है सही होगा। डैट मीन्स आप देख सकते हैं कि, अ, जी ग्रेयर, ठीक है, जर्मनी ग्रेयर इसको जो है बोला जाता है, पूरा इनका नाम है, याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे 49 नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि बेंजीज पेरेंट्स है ना planned for a ceremony when he was, मतलब जब बेंजी कितने साल के थे तब उनके जो पेरेंट्स थे वो उन्होंने प्लानिंग किया, किस चीज़ों का प्लानिंग किया, तो सेरेमनी एक जो है समझ सकते हैं कि जो है, अ, उत्सव जो है मनाने का, अ, कितने एज के टाइम पर, जब बेंजी कितने साल का था उस टाइम को आपको बताना है कि कब जो उनके पिताजी जो है वह एक जो है उत्सव जो है मनाना जो है चाहते हैं कि जब बेंजी कितने साल का था यह आपको बताना है। तो 49 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा। डैट मीन्स आप देख सकते हैं कि 21, डैट मीन्स जब बेंजी का उम्र जो है 21 साल था तब उनके पिता जो है एक ओकेजन रख करके एक जो है अवसर जो है, अ, रख करके उन्होंने क्या करा, एक पार्टी रख करके एक अपने पुत्र को जो है, आप सभी को पता होगा जब आप कहानी पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि उन्होंने जो पासबुक सौंपने का काम किया था, उनको देने का काम किया था, ठीक है। 50 नंबर क्वेश्चन को देखिए, बोला जा रहा है कि H E Bates was born in, H E Bates जो है आ, वो कब जन्म लिए थे ये आपको बताना, ठीक है। तो 50 का यहाँ पर आपका जो बी ऑप्शन है सही होगा, 1905, मतलब 1905 में उनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था, या आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आप 51 क्वेश्चन को देखिए, बोला जा रहा है नटालिया एज, ठीक है, नटालिया जो है आ, वो कैसी थी, किस तरह से जो है अपना रहना स्थिति समझती थी, अच्छा समझती थी। तो 51 का सी ऑप्शन आपका सही होगा। डैट मीन्स आप देख सकते हैं कि ए पीस लिविंग, ठीक है, वो एक तरह से समझ लीजिए कि शांति जो है जीवन जीना क्या करती थी, चाहती थी। कौन, तो नटालिया जो थी वह। आप, अ, डायरेक्टली आप जब कहानी पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा ही क्या होगा, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब आप पढ़ेंगे 52 नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन है लोमोव प्रपोज्ड नटालिया, नट, अ, लोमोव जो है वो नटालिया को कैसे प्रपोज, अ, किया था यह आपको बताना, ठीक है। तो 52 का डी ऑप्शन सही होगा, none of these, none of these यहाँ पर इनमें से कोई भी ऑप्शन जो है सही नहीं है, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ आपका जो है 53 नंबर जो क्वेश्चन है पूछ रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं Whitman was born in, Whitman जो है वो कब जन्म लिए थे, ठीक है, व्हिटमैन कब जन्म लिए थे यह आपको बताना है। तो 53, 53 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सी होगा, 53 का सी ऑप्शन सही होगा। डैट मीन्स आप देख सकते हैं कि 1819, डैट मीन्स 1819 ईस्वी में उनका जन्म हुआ था व्हिटमैन का, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे 54 नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि song of myself is, song of myself जो है वो क्या है, ठीक है। तो 54 का जो ए ऑप्शन है सही होगा। डैट मीन्स आप देख सकते हैं कि ए लिरिक है, वो क्या है, एक लिरिक है, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे 55 नंबर क्वेश्चन को पूछ रही है कि Keats, Keats was dot dot poet, Keats जो थे वो किस टाइप के पोएट थे, किस प्रकार के पोएट थे, यह आपको बताना, ठीक है। तो 55 का यहाँ जो ए ऑप्शन है आपका सही होगा, ए रोमांटिक जो है पोएट, ए रोमांटिक यहाँ पर आपका बिल्कुल ही जो है सही ऑप्शन है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं 56 नंबर क्वेश्चन को देखिए, और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक जो है जरूर कीजिए। यहाँ जो है आपका जो क्वेश्चन है पूछ रहे कि हु कॉल्ड, दैट मीन्स किसने कहा ओड टू अटमन, है ना, Keats most satisfying of all odes, मतलब किसने कहा था कि जो ओड टू अटमन जो है वो कीट्स का, किसका, किस कीट्स का जो है मोस्ट सेटिस्फाइंग मतलब सबसे ज़्यादा सेटिस्फाई करने वाला ओड्स था। ओड्स मीन्स होता है गीत, ठीक है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि ओड टू अटमन जो आपका एक, अ, पोएम है वो पोएम नहीं, वो क्या है, तो ओड है। और ओड आपको बता दें कि ओड का जो मॉडर्न इंग्लिश वर्ड है वो है सॉन्ग, ठीक है। तो किसने कहा था कि कीट्स का जो गीत था ओड टू अटमन वो सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइंग, अ, जो है ओड्स था, यह आपको बताना, ठीक है। तो 56 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। 56 का डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑथर कॉम्पटन रिकेट यहाँ पर आपका जो है बिल्कुल ही सही आंसर होगा। नेक्स्ट आप देखेंगे 57 नंबर क्वेश्चन को, Brooke inspired patriotism in the dot dot phase of the first world war. जो ब्रुक है, रूपर्ट ब्रुक, आप सभी जानते होंगे उनको, वो कब इंस्पायर्ड हुए थे, किस चीज़ों से, तो, तो देशभक्ति चीज़ों से। इन द फेज ऑफ, किस फेज में, जो फर्स्ट वर्ल्ड वार था उसके किस फेज में, अ, जो है देशभक्ति से इंस्पायर्ड हुए थे, यह आपको क्या करना है, बताना है, ठीक है। तो 57 का जो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा, early. That means early means भी होता है यहाँ पर आप जब, अ, अर्ली का यूज करेंगे तो शुरुआत, शुरुआती फेज में, मतलब शुरुआत समय में ही, फर्स्ट वर्ल्ड वार के शुरुआती समय में ही वो क्या थे, तो इंस्पायर्ड हो गए थे किस चीज़ों से, तो देशभक्ति से, जो है पैट्रियोटिज्म से, ठीक है। नेक्स्ट आप 58 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, पूछ रहे कि who has compose the poem Macavity the mystery cat. Macavity the mystery cat जो पोएम है वो किन्होंने कंपोज किया है उनका, तो यहाँ पर आपका 58 का जो ए ऑप्शन है सही होगा, टी एस इलियट आप जो है याद रखेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर 59 को, क्वेश्चन है Eliot was awarded the Nobel Prize for literature in dot dot. That means जो इलियट है, आप टी एस इलियट को सभी जानते होंगे, वो जो है नोबेल प्राइज से जो है आ, कब जो है सम्मानित किए गए थे, यह आपको डायरेक्टली बताना है, ठीक है। तो 59 का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से होगा, 1948 आप याद रखेंगे, 1948 के अंदर जो है उन्हें नोबेल प्राइज जो है दिया गया था। नेक्स्ट आप देखेंगे 60 नंबर क्वेश्चन को, यहाँ पर जो 60 नंबर क्वेश्चन है पूछ रहे कि who is the speaker in the poem snake. That means simply यह समझिए कि स्नेक जो पोएम है उनके राइटर कौन है, ठीक है। तो 60 का जो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन है, 60 का डी ऑप्शन सही होगा। आप देख सकते हैं कि डी एच लॉरेंस यहाँ पर बिल्कुल जो है आपका सही आंसर होगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, और अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं जो कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, जहां से मोबाइल ऐप जो है जरूर डाउनलोड कर लीजिए, या तो सिंपली प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे LGR Study App तो वहां पर सबसे ऊपर आ जाएगा, तो वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।